हेलो दोस्तों स्वागत है मेरे किचन में आज हम बच्चों का फेवरेट कटोरी पिर्जा बनाने जा रहे हैं और यह हम गुते हुए आटे से बना रहे हैं और काफी सब्चीय भी है तो काफी हेल्दी भी है यह बच्चे बहुत आराम से खालें गए और बहुत इजी है इसे बहुत आसानी से बन जाते हैं तो आपको यह वीडियो बहुत पसंद आने वाला है तो एक बाद जो ट्राइब करिएगा पसंद जो आने वाला है तो लाइक का बटन जो प्रिस कर देजेगा और जो मेरे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेज अब इसमें हम दो चमस के लपग हम ऑईल डाल देंगे हैं और अच्छी चिने मिक्स कर लेंगे हम इसे आपके पास ब्रिथे हुए आटे रखे हैं आप उसको यूज करना चाहते हैं इस तरह इन्हें भी यूज कर सकती हैं अब इसमें थोड़ा से नमक डाल देंगे जो कटोरी बनते हैं इसके जो बनते हैं वह बहुत क्रिस्पी और बहुत टेस्टी लगते हैं तो यह दि अब इसमें मक्षन डाल देते हैं एक चमस क्लेबब यह मेल्ट हो गया है अब इसमें हम दो मिर्ची डाल देंगे अब कुछ मटर डाल देते हैं इन्हें थोड़ा से पका लेंगे थोड़ा से बिल्कुल अब कुछ सब्ची में डाल दिया है स्वीट कॉर्न है एक गाजर है सिम्ला मिर्च प्याज सभी को साथ में डाल देंगे की साथ और थोड़ा से रोस्ट कर लेंगे में बहुत ज़्यादा पकाना नहीं इन्हें में बस करनके क्रांची ही रहना चाहिए इसे बहुत अच्छ में डाल देते हैं चाठ मसाला को इसे नमक करनें डालेंगे और चाठ मसाले से काफी करते तो इस बूब हम डाल दे हैं तो फोला दीया में थूड़ा चीली फ्लैक्स थोड़ा और जालनें तो इस तो पीज़े बना रहे तो यह सब ज़रूरी है बहुत ही टेस्टी लगते तो बहुत पकाना नहीं बस क्रण्ची थोड़ा सा होना चाहिए यह देखिए कि अच्छी से हो गया है अब इन्हें थंडा कर लेंगे अब देखिए आटा भी अच्छी से हो गया है यह रेष्ट के लिए में थोड़ा देर के लिए रख दिया था अब इसके लोई बना पास आपके पास जिस भी डिजाइन के हो वह ले लीजिया आप इसमें थोड़ा सा ओईल लगा देंगे ऊपर कि इसे त्रसे इन्हें इस तरशे ऑई name है कि सभी कटोरिंट हम लगा देंगे इसी तरह को और इस तरह रोटी पर इस तरह स्म रख के इन्हें इस तरह से भूल हम अधिया है इस तरह से पारई आराम से बन जाते हैं है । है दिकिए मैंने इस तरह बना लिया है стол ow not करना के आपको दिखा देंगे कि इस तरह से नहीं करते जाएंगे थोड़ा-थोड़ा इस तरह से मुड़ते हुए इस तरह से हम कटोरी की तरह हम इन्हें बना लेंगे इस तरह सभी कट बना लेंगे यह बहुत आराम से बन जाएंगे यह बहुत टेश्टी लगते बहुत क्रिस्पी हो जाते हैं अब तेल अच्छे से गरम हो जाएंगे फिर इन्हें डाल देंगे इसी तरह डाल के नहीं अच्छे से कि यह अपनी आप ही निकल जाते हैं का टोरी जो होते हैं और अच्छे से छोड़ देंगे पहले से आपको यह कैसा लगा कमेंट में करके जहूर बताईएगा अच्छा लगा बुरा लगा कैसा भी लगे प्लीज बताईए जहूर और अपनी पसंद आए तो लाइक का भी बटन प्रेस कर देजीगा बहुत अच्छा लगता आप लोग करते हैं तो इस तरह से हम कटोरी इस त यह काफी हल्दी भी आटेस बनाया है तो काफी बच्चे भी आराम से खा लेंगे उन्हें बहुत पसंद आएगा तो यह देखे में इन्हें फ्राइ के लिए अच्छी से यह काफी अच्छी से हो गए इन्हें हम निकाल लिए हमने कि यह देखे कितनी क्रिस्पी लग रहें देखने में और बहुत तीक क्रंची बहुत टेस्टी लगते हैं यह खाने में अब इसमें थोड़ा सौस लगा देंगे अज देखे अच्छी से लग गया है इससी तरह हम सभी में लगा लेंगे हम दीके में सभी में लगा दिया है अब इसमें फिलिंग कर देंगे ने वहर देंगे इससी तो कफी सबजी भी है तो कोई टेंशन नहीं है और हेल्दी भी है और टेस्टी भी है तो बहुत पसंद से खा लेंगे अब थोड़ा स्मेने से चीज डाल दिया में इसके उपर से फिर से फीलिंग हम कर देंगे आपके पास दो सब्सक्राइब डाल के बनाईए अब इसके उपर से थोड़ा से स्लाइस वाले चीज हम डाल दे रहे हैं आपके पास कोई भी चीजों डाल लिए इस तरह से मने रख दिया है थोड़ा से और डाल देते हैं इसमें तो चिली फ्लेक्स बहुत ही चट्पटाटे इस्टी बन जाते हैं यह पीजा अब इसे कड़ाए में एक स्टैंड इस तरह से रख देंगे और इसके उपर इस तरह से नहम रख देंगे अब पांच मिनट के लिए से फिने ढख देंगे हम देखें पांच मिनट बाद यह देखें कितने आसाने से कितने अच्छे लग रहा है देखनें कितने आराम से हो गए तो इन्हें प्लेट में निकाल लिए हमने इतने अच्छे लग रहे हैं यह बहुत ही क्रिस्पी है बहुत ही टेश्टी एदिक तोड़ने पर देखें किस तरह से लग रहे हैं आपको खुद पता चल रहा होगा देखने में और खाने में बहुत टेश्टी है तो एक बाद काट के दिखा रहे हैं आपको एक कैसा लगा प्रीज कमेंट करके बहुत बताएगा और अच्छा लगत लाइक का बुटन जो प्रेस कर देजिएगा आप काट के दिखा रहे हैं यह देखें कृत्ने क्रंची है तो वीडियो देखने करे थाएंकिसो मच